नमस्ते। तो आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं। इस वक्त आपके पर्सन किस एनर्जी में है, क्या कुछ सोच रहे हैं, क्या चल रहा है उनके दिल दिमाग में, क्या एनर्जी आती है, देखते हैं। आपको कर देना है एक लाइक, यूनिवर्स को ग्रैटिट्यूड ज़रूर ज़रूर सेंड करना है। देखते हैं क्या एनर्जी हमें यहाँ पर मिलती है। फोकस करना है गाइज अपने पर्सन के ऊपर। देखते हैं सबसे पहले यहाँ पर बॉटम में टेन ऑफ कप्स रिवर्स दिखाई दे रहा है। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि आपके पर्सन को डर लगता है कि आप दोनों की शादी नहीं होगी, इतना ज़्यादा प्यार होने के बावजूद। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आपके पर्सन ने शादी का वादा करके तोड़ दिया है। कुछ तो ऐसी एनर्जी है, प्यार बहुत ज़्यादा है, वो चाहते भी है आपके साथ रिश्ता बनाना, शादी करना। हो सकता है कोई ऑब्स्टिकल्स है या इस इंसान ने खुद ही वादा तोड़ दिया है, ऐसा भी किसी किसी के साथ रेजोनेट करेगा। ठीक है, देखते हैं क्या एनर्जी यहाँ पर आती है। यूनिवर्स प्लीज हेल्प कीजिएगा, मेरे जो व्यूअर्स उनके पर्सन इस वक्त क्या सोच रहे हैं, क्या चल रहा है उनके दिल दिमाग में मेरे व्यूअर्स को लेकर। देखो आपके सामने कार्ड उछल कर आया है। बॉटम में ये कार्ड रिवर्स था, जैसे हमने शफल किया वही कार्ड आपके सामने आया है। इसका मतलब है आपके पर्सन पहले आपके लिए कमिटमेंट के लिए तैयार नहीं थे। हो सकता है उन्होंने शादी के बारे में बहुत सोचा था, आपको बोला भी था शादी के लिए, लेकिन फिर इनकार कर दिया, या हो सकता है आपको टालने लगे, आपको इग्नोर करने लगे। लेकिन अब इस वक्त आपके पर्सन की एनर्जी है, वो शादी करेंगे तो आप ही के साथ। इस इंसान ने जो आपको अगर वादा करके तोड़ा था, इस इंसान को रिग्रेट है गाइस। आपके पर्सन आज भी आपको बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। इससे खूबसूरत एनर्जी क्या हो सकती है कि ये इंसान पहले इनकार कर रहा था, पहले मना कर रहा था, और वही कार्ड एंजल ने आपको दिया है कि आपके पर्सन आपको बहुत चाहते हैं, वो आपके साथ परिवार बसाना चाहते हैं, शादी करना चाहते हैं, और इस वक्त इनके दिल दिमाग में बस आप ही आप चल रहे हो, आप ही के बारे में सोच रहे हैं, फैमिली बनाना चाहते हैं आपके साथ, शादी करना चाहते हैं। एक फैमिली पर्सन लगते हो उनको। आप कभी भी उनके लिए पराये नहीं हो। वो जब भी आपके बारे में सोचते हैं उनको ऐसा लगता है घर का ही कोई इंसान है जैसे कि, ठीक है, आप उनको एक फैमिली पर्सन लगते हो, बहुत ही ज़्यादा वो कंफर्ट फील करते हैं। ठीक है, तो ये बड़ी खूबसूरत एनर्जी सबसे पहले यहाँ पर आई है। बहुत ड्रीम देख रहे हैं आपके पर्सन कि आपकी शादी होगी, आपके बच्चे होंगे, और बहुत इमोशंस में बह रहे हैं। ठीक है गाइस, मुझे ऐसा लगता है कि बहुत लोग यहाँ पर ऐसे कि आपके पर्सन शादी करना चाहते हैं और वो दिल से इस बारे में सोच रहे हैं। ठीक है, Uh, मुझे ऐसा लगता है कि आपके पर्सन ने पहले बहुत झूठ बोला है, और किसी किसी के लिए वाइस वर्सा हो सकता है कि उनको ऐसा लगता है कि आप झूठ बोल रहे हो, या अगर इस इंसान ने आपसे पहले झूठ बोला है तो इस इंसान को रिग्रेट है उस बात के लिए। और कुछ लोग ऐसे भी है कि अभी भी ये इंसान आपसे कुछ ना कुछ छुपा रहा है, कोई ऐसी बात है जो आपके पर्सन अभी भी आपसे छुपा रहे हैं। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी कि आपके पर्सन आपके साथ झूठ बोला, आपके साथ फरेब किया, और आज इस इंसान को ऐसा लगता है कि आप इस इंसान से भी अच्छा इंसान डिजर्व करते हो, और इसने तो आपके साथ झूठ बोला, इसने तो आपसे बातें छुपाई। ये जो हो सकता है बहुत लोग यहाँ पर ऐसे कि आपके पर्सन ने कोई ना कोई बातें हमेशा से छुपाई है आपसे, या अभी भी ये इंसान कोई ना कोई बात आपसे छुपाने की कोशिश कर रहा है, वो नहीं चाहते, ठीक है। देखो यहाँ पर नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी, विश फुलफिलमेंट चाहते हैं, वो आपके साथ शादी करना चाहते हैं गाइस, वो आपके साथ रिश्ते में आगे बढ़ना चाहते हैं, लेकिन कोई ऐसी बात भी हो सकती है जो अभी भी आपसे वो छुपा रहे हैं, ठीक है। और क्या है यूनिवर्स प्लीज गाइड कीजिएगा मेरे जो व्यूअर्स है। क्लैरिफाई करते हैं सेवन ऑफ सोर्स क्यों है यहाँ पर, यूनिवर्स प्लीज बताइएगा यहाँ पर सेवन ऑफ सोर्स क्यों है, सेवन ऑफ सोर्स क्यों है यहाँ पर, सेवन ऑफ सोर्स क्यों है। ओके, सेवन ऑफ सोर्स यहाँ पर क्यों है? इस इंसान ने हो सकता है, अब ये कितनों के साथ रिजल्ट होगा, ये यहाँ पर जो एनर्जी आई है, इस इंसान ने अट्रैक्शन की वजह से कोई झूठ बोला है, ठीक है। या तो इस इंसान को किसी और के लिए अट्रैक्शन हो रहा था, या तो इस इंसान को आपसे बहुत अट्रैक्शन हो रहा था इसलिए इसने आपसे रिश्ता बनाया था। जब इसने रिश्ता बनाया था, हो सकता है कि ये इंसान उस वक्त इमोशनली कुछ अटैच वगैरह नहीं था, ठीक है, सिर्फ अट्रैक्शन की वजह से रिश्ता बनाया गया था। हो सकता है इस इंसान ने आपसे झूठ बोला हो कि वो आपसे प्यार करता है, लेकिन अब इस वक्त की जो एनर्जी अगर देखी जाए तो ये इंसान आपसे प्यार करने लगा है। और इसको आज भी देखो, आज भी इंसान इतना अट्रैक्शन फील करता है, लेकिन हो सकता है इंसान आपसे शेयर नहीं करता है। अभी भी इस वक्त भी बहुत ज़्यादा मिलने को मन करता है उनका आपसे, लेकिन वो अपनी फीलिंग्स को दबाते हैं, छुपाते हैं, हाइड करते हैं कि वो आपको कितना पसंद करते हैं। इसको पता है कि आप इससे बहुत अच्छे हो, आपकी पर्सनैलिटी बहुत अच्छी है, हर चीज़ में आप इनसे बेटर हो, मानते हैं, मन ही मन मानते हैं, लेकिन आपके सामने कभी कबूल नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये जो अट्रैक्शन हो रहा है आपके पर्सन को, ये सब कुछ छुपा रहे हैं। राशि यहाँ पर है किंग ऑफ वॉन्ड्स की, एरीज, लियो, सैजिटेरियस है, लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनी है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी है यहाँ पर। तो ये जो इंसान इतना खींचाव सा फील कर रहा है, इसका मन करता है आपकी तरफ आने के लिए, और यही बात वो आपसे हाइड कर रहा है गाइस, ठीक है।
गाइस, आपके पर्सन खुद ही आपको छोड़कर चले गए थे। ये इंसान एक ऐसा इंसान है जिसने खुद आपसे बात करना बंद कर दिया, खुद आपके ज़िंदगी से दूर चले गए, या खुद ही आपको ब्लॉक कर दिया, खुद बात करना बंद कर दिया। जो भी हुआ है यहाँ पर इस इंसान की खुद की गलती है, ठीक है। और अब इस इंसान की बोलती बंद हो गई है। देखो, खुद ही छोड़कर चला गया है, अब खुद ही वापस आना चाहता है आपकी तरफ, शादी भी करना चाहता है आपसे। ये इंसान जो आपसे दूर चला गया, बहुत ज़्यादा रिग्रेट है। और ये जो उसने गलती कर दी आपसे दूर जाने की, आपको छोड़ने की, इस वजह से इस इंसान की बोलती बंद हो चुकी है कि कैसे बोले, क्या बात करे अब, कि वो खुद छोड़कर चले गए और खुद ही शादी करना चाहते हैं अब आपके साथ। बहुत लोग यहाँ पे ऐसे कि इस इंसान ने शादी का वादा किया था और तोड़ दिया था, खुद इस इंसान ने ही रिश्ता तोड़ दिया था, दूर चला गया था आपसे, और खुद ही अब वापस भी आना चाहते हैं। अब परेशान हो रहे हैं, बहुत जल्द वापस आना चाहते हैं। अब उनका कहीं भी मन नहीं लगता है आपके बिना, ठीक है। वापस कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी राशि है यहाँ पर, ठीक है। और और क्या है, यूनिवर्स प्लीज गाइड कीजिएगा। और क्या एनर्जी है यहाँ, खुद को हील करना चाहते हैं, और अगर इसने आपको बहुत ज़्यादा हर्ट किया है तो ये व्यक्ति आपको हील करना चाहते हैं गाइस, ठीक है। जो यहाँ पर एनर्जी आई है, एक न्यू बिगिनिंग, वाव, बहुत ही खूबसूरत। यही तो है, ये इंसान कमिटमेंट देना चाहते हैं, एक न्यू बिगिनिंग चाहते हैं। इस इंसान को समझ में आ चुका है कि आपके बिना तो सब अंधेरा है, ठीक है। आप जिंदगी में नहीं तो हर तरफ अंधेरा है और आपके साथ हर तरफ उजाला है, ठीक है। ये इस इंसान को समझ में आ चुका है कि वो आपसे दूर रहकर खुद अंधेरे में जा रहा है, ठीक है। कुछ अच्छा नहीं हो रहा है उसके लाइफ में, ना वो अपने काम के ऊपर फोकस कर पा रहा है। तो इस इंसान को समझ में आ चुका है कि उजाला तो आपके साथ है, अगर वो आपके साथ नहीं रहेंगे तो अंधेरे में जाता रहेगा इंसान। और हो सकता है किसी किसी के लिए इस इंसान ने अंधेरे में रखा आपको, कुछ बातें आपसे शेयर नहीं की, कोई ज़रूरी बातें थी जो आपको बताना ज़रूरी था लेकिन इसने नहीं बताई। एक न्यू बिगिनिंग वो चाहते हैं बहुत जल्द, ठीक है। और इस इंसान से अब सब्र नहीं हो रहा है, बहुत जल्द वो ये जो भी सिचुएशन है इसका एंड करना चाहते हैं। ये जो झगड़े फसाद है, जो गलतफहमी है, जो भी है, इसका दी एंड करके वो आपकी तरफ वापस आना चाहते हैं, एक न्यू बिगिनिंग चाहते हैं गाइस। अभी ये इंसान कुछ ऐसे हालत में है कि बहुत ज़्यादा गहराई से सोच रहे हैं, ठीक है, बहुत डीपली, बहुत गहराई से सोच रहे हैं कि उनकी क्या गलती हुई है, अगर वो ये गलती ना करते तो फिर अच्छा होता। ऐसी काश वाले एनर्जी में आपके पर्सन है और बहुत गहराई से सोच रहे हैं। कम से कम ये इंसान खुद की गलतियों के बारे में सोच रहा है, ये अच्छी बात है। इस इंसान को समझ में आ रही है, कन्फ्यूजन है अभी भी है, लेकिन खुद की गलतियों को समझ तो पा रहे हैं। और यहाँ पर गाइस मुझे ऐसा लगता है कि हो सकता है पहले आपके पर्सन में मैच्योरिटी नहीं थी, लेकिन आज अगर देखा जाए तो इस इंसान के अंदर मुझे एक मैच्योरिटी भी दिखाई दे रही है कि वो समझ पा रहे, हालात को समझ पा रहे, सिचुएशन को समझ पा रहे, आपकी भावनाओं को समझ पा रहे हैं। ये बड़ी खूबसूरत बात यहाँ पर है। और कन्या राशि, वर्गो राशि भी हो सकती है आपके पर्सन की, ठीक है। यूनिवर्स प्लीज गाइड कीजिएगा। गाइज आपके पर्सन इतने ज़्यादा एक ऐसे एनर्जी में है कि एक अकेले बैठ रहे हैं, किसी किसी के लिए बहुत अकेलापन इस इंसान को आया है और दोस्तों का सहारा ले रहे हैं। किसी किसी के लिए ऐसा भी हो सकता है कि इस इंसान ने बहुत बड़ी बड़ी बातें कर दी थी आपके बारे में, ठीक है। ऐसा हो सकता है कि आप उनके बिना एक दिन भी नहीं रह पाओगे, और हो सकता है कि आपने कॉल नहीं किया। हो सकता है आप दोनों के बीच में जब झगड़े हुए तो उन्होंने सारे दोस्तों में ढिंडोरा पीट दिया कि नहीं रह सकते आप उनके बिना, आप वापस आ जाओगे। मे बी अपने दोस्तों के सामने बहुत बड़ी बड़ी बातें कर दी इस इंसान ने और फिर तो इसकी बोलती बंद हो गई। अब हो सकता है आपने कॉल नहीं किया, आपने मैसेज नहीं किया, आपने इग्नोर किया इस इंसान को। किसी किसी के लिए हो सकता है कि आपने अपने आप के ऊपर कंट्रोल कर लिया, तो इस इंसान की बोलती बंद हो गई है। और वो दोस्तों के सामने अगर कुछ शेयर कर रहे थे पास्ट में तो दोस्तों के सामने भी बोलती बंद है। अब दोस्त पूछ रहे हैं कहाँ है वो, <laughs> अब तक कॉल क्यों नहीं आया, हम्म तुम तो बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, क्यों नहीं कॉल कर रही है या कर रहा है। ऐसे वाले एनर्जी में आपके पर्सन मुझे दिखाई दे रहे कि बड़ी बड़ी बातें करते थे और अब बहुत परेशान हो रहे हैं, ठीक है। कुछ लोग आप ऐसे कि अकेले में बैठकर आपके साथ जो लम्हे बिताए पास्ट में, हर एक लम्हे को बहुत मिस कर रहे हैं। हर एक लम्हा इस इंसान को मतलब बहुत याद आ रहे हैं, फीलिंग्स बहुत बढ़ रही है, इमोशंस हाई हो रहे हैं, मिलना चाहते हैं, वो लम्हे वापस लेकर आना चाहते हैं। बहुत ज़्यादा पुरानी यादों में भी खो रहे हैं आपके पर्सन, ठीक है। थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी है यहाँ पर, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी है यहाँ पर। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे कि आपके पर्सन को ऐसा भी लगता है कि आप तो अपने दोस्तों के साथ घूम रहे हो। अगर आप ऐसा कुछ कर रहे हो कि आप अपने दोस्तों के साथ घूम रहे हो, फिर रहे हो, तो इस इंसान को ऐसा लगता है कि वो तो अकेले पड़ गए और आप तो मस्त खुश हो अपने लाइफ में, आप तो दोस्तों के साथ एंजॉय कर रहे हो, घूम रहे हो, शॉपिंग कर रहे हो। अगर ऐसा कुछ है तो इस इंसान को उससे भी जेलसी हो रही है। अगर आप अपने दोस्तों के साथ खुश हो तो ये भी बड़ी प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है। और और क्या है, यूनिवर्स प्लीज गाइड कीजिएगा।
आपके पर्सन अगर किसी थर्ड पार्टी में थे ना, तो उसमें से बाहर निकल जाएंगे। आपकी जीत होने वाली है इस प्यार में। किसी किसी के साथ रेजोनेट करेगा कि आपके पर्सन किसी और की बातों में आ रहे थे और इस वजह से इस रिश्ते में सब कुछ, मतलब क्या होता है ना कि दूसरों की बातों में आकर खुद का रिश्ता खराब करना, मतलब ये वाली हरकत भी यहाँ पर हुई है, ठीक है। कोई जलने वाले होते हैं, नहीं देख सकते आपकी ज़िंदगी खूबसूरत बने, तो फिर ऐसा कुछ करते हैं वो लोग। तो आपके पर्सन ऐसे किसी इंसान की बातों में आ रहे थे, ऐसा हो सकता है किसी किसी के लिए। यहाँ पर देखो सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, एक टीम वर्क था। आ, हो सकता है किसी किसी के लिए आपको लगता है कि इस इंसान ने उतने एफर्ट नहीं डाले, दिल ही दिल इंसान आपसे बहुत प्यार करता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। यहाँ पर सिक्स ऑफ वॉन्ड्स और थ्री ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी है। अगर कोई आपके इंसान को भर रहा था, इसके कान भर रहा था ना, तो अब ये इंसान किसी की बातों में नहीं आने वाला। ये इंसान जीत हासिल करेगा, आपका विश्वास जीतने की कोशिश करेगा आपका पर्सन आने वाले समय में। वो इंसान खुद इस रिश्ते को सक्सेसफुल बनाने के लिए हर वो कोशिश करना चाहता है जो वो कर सकता है। किसी किसी के लिए ये अपने दोस्तों का सहारा लेगा आप तक पहुंचने के लिए, आपसे बात करने के लिए। हो सकता है किसी किसी ने ब्लॉक कर दिया है एक दूसरे को, तो किसी दोस्तों का सहारा लेंगे, उनको बताएंगे, प्रॉब्लम शेयर करेंगे, या वो आप तक कोई मैसेज सेंड करेंगे। ऐसा बहुत लोगों के साथ रेजोनेट करेगा। यहाँ पर जो एनर्जी है, अकड़ बहुत है आपके पर्सन में। इस इंसान ने कभी भी खुद होकर बात नहीं की होगी आपसे, लेकिन अब तो मजबूरी है, अब तो करनी पड़ेगी। अगर इस इंसान ने आपसे बात नहीं की तो ये आपको खो सकता है। इस डर से आपके पर्सन बड़े हैरान हैं, परेशान हैं, समझ में नहीं आ रहा है क्या करें, लेकिन जीत तो चाहते हैं, इस रिश्ते को सक्सेसफुल तो बनाना है। ऐसी वाली सोच में इस वक्त आपके पर्सन दिखाई दे रहे हैं गाइस, ठीक है। एरीज लियो सैजिटेरियस है, टोरस वर्गो कैप्रिकॉर्न भी है यहाँ पर। तो ये हालत है उनकी इस वक्त। देखते हैं इस वक्त आपके लिए क्या संदेश है। ओके, सबसे पहले अगर आप किसी दो दो ऑप्शन के बीच में हो, ठीक है, हो सकता है करियर हो, एक तरफ बिजनेस हो, रिश्ते को लेकर हो, दो दो थॉट्स अगर आपके माइंड में चल रहे हैं तो अपने आप को शांत करो पहले। दो दो ऑप्शन आपके पास है तो शांति से सोचकर आपको डिसीजन लेना पड़ेगा। एक ही वक्त दो दो थॉट्स सोचकर आप किसी सही डिसीजन तक नहीं पहुंच सकते, या एक ही वक्त दो दो काम करके आप किसी एक काम को पूरा नहीं कर सकते। ऐसे वाले एनर्जी यहाँ पर है कि आपको अपने आप को शांत रखना है, सोचना है, ठीक है, और ये जो दो दो थॉट्स आपके दिमाग में चल रहे हैं इसके ऊपर कंट्रोल करना है। दो नंबर खास हो सकता है आपके लिए। आप अपने लाइफ में चेंज चाहते हो ना, कुछ लोग यहाँ पे ऐसे कि आप बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल प्रॉब्लम से परेशान हो या फैमिली सपोर्ट नहीं कर रही है। कुछ लोग आप ऐसे कि आप शादी के सपने देख रहे हो लेकिन शादी नहीं हो रही है। हाँ, कोई परेशानी है आपके जीवन में अभी, लेकिन आप उसमें से निकल जाओगे, ठीक है। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे हैं कि आप कोई इच्छा मन में पकड़ कर रखे हो लेकिन आपकी वो इच्छा पूरी नहीं हो रही है। होगा गाइस, ज़रूर होगा, थोड़ा वक्त इंतज़ार आपको करना पड़ेगा। आपके अंदर क्रिएटिविटी गजब की है, हो सकता है आप उसका इस्तेमाल नहीं कर रहे। फाइनेंशियल प्रॉब्लम से परेशान हो उनके लिए बता दूं कि अगर आप अपनी क्रिएटिविटी का इस्तेमाल करते हो, अगर कहीं अच्छी जगह पर अपनी क्रिएटिविटी लगाते हो तो इसका आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। आपको खुश रहने के लिए कहा जा रहा है। हो सकता है कुछ लोग यहाँ पे ऐसे कि खुद की तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहे हो। आपको अपने आप के ऊपर फोकस करने के लिए कहा जा रहा है, खुश रहने के लिए कहा जा रहा है। आप खुद की वैल्यू को नहीं समझ रहे हो। खुद से प्यार करना है आपको, ठीक है। खुद की तरफ ध्यान दो और जिस तरह से आपके अंदर जुनून है आप तो सफल होने वाले हो। आपके अंदर एक जिद है। हो सकता है कुछ लोग ऐसे हैं कि आप कुछ बनना चाहते हो, कुछ कर गुजरना चाहते हो, आप में जिद है और आप करोगे भी। अगर आपके अंदर जिद है और आप मेहनत करने के लिए तैयार है और भगवान की इच्छा है तो आप हर वो चीज़ कर सकते हो जो आपको आज एक सपना लगता है, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर है। I hope आपको रीडिंग पसंद आई है। Like, share and subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।